Hello student, स्वागत है आपका आपके YouTube channel HM classes के अंदर। और आज हम बात करने वाले हैं क्लास 10th के चैप्टर नंबर 3 की, जो हमारे पास है मेटल एंड नॉन मेटल के बारे में। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कि what are metals, कि Metals क्या होते हैं। तो इसके अंदर क्या कहता है कि those elements which reflect light and have shining surface are called metals। ठीक है, क्या कह रहा है कि वो एलिमेंट जिसका क्या हो, जो लाइट को रिफ्लेक्ट करे और जो उनका सरफेस हो क्या हो, शाइनिंग सरफेस हो, उस एलिमेंट को हम क्या बोलेंगे, मेटल बोलेंगे। ठीक है, देखो जो हमारे पास पीरियोडिक टेबल होती है, पीरियोडिक टेबल के अंदर जो आपके एलिमेंट्स हैं उनको तीन टाइप के अंदर क्लासीफाई किया जाता है। पहला आपके पास में आता है मेटल, दूसरा आता है Non Metals और तीसरा क्या आएगा, मेटेलॉइड्स। ठीक है ना। तो अगर बात करें Metals की कि कौन कौन से एलिमेंट मेटल होते हैं, तो उसमें क्या कहता है कि वो एलिमेंट जो लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं और उनका सरफेस क्या हो, शाइनिंग सरफेस हो, उस एलिमेंट को हम क्या बोलेंगे, Metals बोलेंगे। क्लियर है? ठीक है, दूसरी जो डेफिनेशन आती है इसकी, वो हमारे पास में क्या आएगी कि those elements which have 1, 2 or 3 electrons in their valence shell are called metals। इसमें क्या कह रहा है कि वो एलिमेंट पीरियोडिक टेबल के अंदर जितने भी एलिमेंट है उनमें से वो एलिमेंट जिनकी वैलेंस सेल के अंदर 1, 2 और 3 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, उन एलिमेंट्स को हम क्या बोलते हैं, Metals बोलते हैं। क्या बोलेंगे, Metals बोलेंगे। ठीक है, अब बात आती है वैलेंस सेल की और वैलेंस इलेक्ट्रॉन की। वैलेंस सेल और वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो सबसे पहले बात करें वैलेंस सेल की कि वैलेंस सेल क्या होती है। तो इसके अंदर क्या कहता है कि it is the outermost shell of an atom या फिर ऑफ एन एलिमेंट। किसी भी एलिमेंट के जो एटम होता है उसकी जो आउटर मोस्ट यानी सबसे बाहर की जो सेल होती है वो सेल क्या कहलाएगी, वैलेंस सेल कहलाएगी। ठीक है, और उसके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, number of electrons present in valence shell are called valence electron. उन इलेक्ट्रॉन को हम क्या बोलेंगे, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। समझ में आ गया सभी को, ठीक है ना। यानी आउटर मोस्ट सेल के अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं वो क्या कहलाते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं, ठीक है। देखो जो वैलेंस सेल होती है इसको हम डिनोट करते हैं एन से। किससे डिनोट करते हैं, एन से। और यहाँ पे हमारे पास में वैलेंस सेल कितनी हो सकती है, 1 2 3 4 5 6 and 7। Total valence shell कितनी होती है, 7। मतलब 1 से लेके 7 तक हो सकती है, 1 भी हो सकती है, 2 भी, 3 भी, 4 भी, 5 भी और 7। समझ में आ गया, ठीक है। ये कैसे होती है वो देखो। अब मान लो हमने एक एग्जाम्पल लिया कार्बन का, इसका एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं कार्बन का। कार्बन का एटॉमिक नंबर बताया कितना, 6। कार्बन का एटॉमिक नंबर 6 है, तो सबसे पहले करेंगे इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने के दो तरीके आते हैं हमारे पास में, ठीक है। पहला तो क्या है कि आप नॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हो, जैसे हमने किया 2 एंड 4, ठीक है ना। इसका जो तरीका होता है वो क्या होता है कि 2 8 8 18 18 एंड 32, इस टाइप से इलेक्ट्रॉन्स फिल किए जाते हैं। मतलब जो आपकी n is equal to 1 होता है इसके अंदर हमेशा 2 इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, n is equal to 2 में वैलेंस सेल में 8 इलेक्ट्रॉन आएंगे, 3 की वैलेंस सेल में भी 8 इलेक्ट्रॉन आएंगे, n is equal to 4 की वैलेंस सेल में 18 इलेक्ट्रॉन आएंगे, फिर 5 में 18 और फिर 6 के अंदर 32, ठीक है ना। तो या तो आप इस तरीके से इलेक्ट्रॉन को फिल कर सकते हो, तो वहां से आपको सबसे लास्ट में जो मिलेगी वो उसकी वैलेंस सेल आएगी। समझ में आ गया, ठीक है। जैसे हमने कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किया तो यहाँ पे हमारे पास कितना आया, 2 एंड 4, क्योंकि हमारे पास टोटल 6 इलेक्ट्रॉन थे। तो स्टार्टिंग में तो हमने 2 फिल किए, उसके बाद कितने बचे, 6। आप मैक्सिमम कितने आ सकते हैं, 8, लेकिन हमारे पास कितने थे, 4 थे, तो हमने यहाँ पे 4 फिल कर दिया, ठीक है। तो इसकी जो वैलेंस सेल है वो देखो, ये n is equal to 1 हो गया और ये n is equal to 2 हो गया। तो इसकी जो वैलेंस सेल आई हमारे पास में वो कितनी आई, वैलेंस सेल जो यहाँ से आएगी वो आपकी कितनी आएगी, 2 आएगी, यानी n की वैल्यू तो कितनी आ गई, 2। और बात करें वैलेंस इलेक्ट्रॉन की, तो इसका जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स आएंगे वो आपके किस पास में कितने आएंगे, 4 आएंगे, क्योंकि n is equal to 2 के अंदर 4 इलेक्ट्रॉन फिल किए हुए हैं। समझ में आ गया। तो ये क्या कहलाएंगे, इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो इसीलिए क्या कह रहा है कि ऐसा कोई भी एलिमेंट जिसकी वैलेंस सेल में 1, 2 और 3 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो वो क्या कहलाएंगे, मेटल कहलाएंगी। समझ में आ गया, ठीक है। दूसरा जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने का तरीका होता है वो होता है आपके पास में कि आपको सबसे पहले राइट करना रहेगा यहाँ पे 1s 2s 2p तो इसमें हमारे पास कितना आएगा, 3s 3p 3d, उसके बाद में आएगा 4s 4p 4d and 4f, फिर आएगा 5s 5p 5d and 5f, उसके बाद में हमारे पास में आएगा 6s 6p 6d, फिर आएगा 7s and 7p, ठीक है ना। तो इसके अंदर देखो आपको सिर्फ ये चीज याद रखनी है, ठीक है। अब इसमें क्या क्या लिखा है वो बताता हूँ। यहाँ पे जो आपने 1 2 3 लिखा है वो आपका क्या है, मेन सेल है। क्या है, मेन सेल। तो हमारा जो मेन सेल है वो n represent करता है और वो कितना है, 1 से लेके 7 तक है। यानी हमने 1 2 3 4 5 6 7 लिखा, ये तो हमारे क्या है, मेन सेल है, ठीक है। तो ये 1 से 7 तो क्या हो गया, मेन सेल हो गया। उसके बाद में हमने लिखा है सब सेल। क्या लिखे हैं, सब सेल। सब सेल का मतलब क्या होता है कि मेन सेल के अंदर जो सेल प्रेजेंट होती है उसको सब सेल बोला जाता है, और इनको रिप्रेजेंट किया जाता है S, P, D और F के थ्रू। किसे रिप्रेजेंट करेंगे, S, P, D और F। पहला जो सब सेल होता है वो S होता है, अगले वाला P होता है, फिर D होता है और फिर F होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये जो हमने पैटर्न बनाया है इसके अंदर क्या कहता है कि जो आपका n is equal to 1 cell होता है उसके अंदर एक ही सब सेल प्रेजेंट होता है S, ठीक है। उसके बाद n is equal to 2 आएगा, उसके अंदर दो सब सेल होते हैं S and P, जिसको हम बोलेंगे 2s and 2p। फिर n is equal to 3 आएगा, इसमें 3 सब सेल प्रेजेंट होते हैं, 3s, 3p and 3d, यानी S, P और D present होता है। अगले वाला जो 4 आएगा उसके अंदर S, P, D और F आएगा। ऐसे ही फिफ्थ के अंदर भी S, P, D और F आएगा। फिर जो n is equal to 6 आएगा उसके अंदर S, P और D आएंगे, और n is equal to 7 में S और P ही आएगा, ठीक है। मतलब अगर हम किसी भी एलिमेंट का अगर या किसी भी एटम का स्ट्रक्चर बनाते हैं, मान लो हमने यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हुआ था कार्बन का, तो कार्बन हमारे पास में कितना आया था, 2 एंड 4। अगर आप इसके अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हो तो क्या आएगा, तो सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर देखते हैं। इसके अंदर देखो दो सेल आ रही है, एक तो n is equal to 1 आ रहा है और एक n is equal to 2 आ रहा है। तो ये हो गया इस एटम का न्यूक्लियस। उसके बाद में हमने बनाया n is equal to 1, ये जो रहेगा ये रहेगा n is equal to 1, और इसके बाद में जो आएगा वो आएगा आपका n is equal to 2, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारे पास दो ही मेन सेल थी, दो मेन सेल बना दी। अब ये जो मेन सेल है ना, इनके अंदर आपकी क्या आएगी, सब सेल आएगी। मेन सेल के अंदर क्या होती है, सब सेल, ठीक है। यानी कोई भी एटम होता है ना, उसके अंदर सबसे पहले मेन सेल आते हैं, फिर उसके अंदर सब सेल आती है, सब सेल के बाद में आपको मिलेंगे उसके अंदर ऑर्बिटल्स। कितने क्या मिलेंगे, ऑर्बिटल्स। और ऑर्बिटल्स के अंदर आपको इसमें मिलेगा इलेक्ट्रॉन्स। क्या मिलेंगे? इलेक्ट्रॉन्स। समझ में आ रहा है? ठीक है, सबसे पहले मेन सेल रहेगा, उसके बाद में सब सेल आएगा, सब सेल में ऑर्बिटल आएंगे, ऑर्बिटल के अंदर क्या आएंगे? इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, अब बात करते हैं ऑर्बिटल की कि ऑर्बिटल क्या होते हैं। ठीक है, तो इसमें कहता है कि अगर आपके पास में एस सब सेल है तो इसके अंदर सिर्फ एक ही ऑर्बिटल रहेगा। कितना ऑर्बिटल रहेगा? सिर्फ एक ऑर्बिटल रहेगा। अगर आपके पास में पी सब सेल है तो उसके अंदर 3 ऑर्बिटल रहेंगे। कितने ऑर्बिटल आएंगे? 3 आएंगे। उसके बाद में अगर आपके पास में डी सब सेल है तो उसके अंदर 5 ऑर्बिटल होते हैं। कितने ऑर्बिटल आएंगे? 5। और अगर आपके पास में एफ सब सेल है तो उसके अंदर टोटल 7 ऑर्बिटल होते हैं। कितने आएंगे? 7 ऑर्बिटल। इसमें 1 आएगा, इसमें 3 आएंगे, इसमें 5 आएंगे और इसमें 7 ऑर्बिटल्स आएंगे। ठीक है, अब ये कहता है कि एक ऑर्बिटल के अंदर 2 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन आएंगे। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो एस के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? 2 भाई, क्योंकि यहाँ पे n = 1 के अंदर एक ही सबसेल है s, और s के अंदर हमें ऑर्बिटल कितना मिलेगा? 1। तो इस एक ऑर्बिटल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं? 2। फिर हमारे पास आ गया s और p, तो s के अंदर हमारे पास में एक ऑर्बिटल, p के अंदर हमारे पास में 3 ऑर्बिटल, टोटल कितने हो गए? 4। 4 के अंदर इलेक्ट्रॉन 4 2 जा 8, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स कितने आएंगे? 8 आएंगे। उसके बाद में 2 1 ऑर्बिटल ये हो गया, 3 इसमें 5 इसमें, टोटल कितने हो गए? 3 और 1 4, 4 और 5 9, 9 2 या 18, इसके अंदर कितने आ जाएंगे? 18। इस टाइप से आप सभी के नंबर ऑफ सेल्स के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे वो कैलकुलेट कर सकते हो इधर से ही। ठीक है, अब बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की, कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे की जाती है। तो उसके लिए कहता है कि आपको इनको डाउन एरो करना है इस टाइप से, लेकिन ये ध्यान देना है कि जो एरो लग रहे हैं वो एकदम सही एटम्स के ऊपर लगे, इस टाइप से। ठीक है, अब इनको इसी फॉर्म के अंदर आपको लिखना होगा। कैसे लिखेंगे वो देख लो। सबसे पहले क्या आ रहा है, पीछे की साइड से देखेंगे 1s आया, उसके बाद में 2s आया, 2s complete हो गया, फिर क्या आया 2p, 2p के बाद में क्या आया 3s, 3s के बाद में क्या आया 3p, 3p के बाद में क्या आया 4s, 4s के बाद में क्या आएगा 3d, 3d के बाद में 4p, और 4p के बाद में हमारे पास आएगा 5s, 5s के बाद में आएगा 4f। ठीक है, इसके बाद में अगर हम इधर करते हैं 5s, 5s के बाद में हमारे पास ये आएगा सॉरी 4d, 4d, 4d के बाद में आएगा हमारे पास 5p, 6s, 4f, 5d, 6p, 7s, 5f, 6d और 7p। ठीक है, ये जो अरेंजमेंट होता है इसको बोला जाता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। क्या बोला जाएगा? Electronic configuration. तो अगर हम डिफाइन करना चाहें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को, तो आपका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो क्या होता है? तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को कैसे डिफाइन कर सकते हो? इसमें कहता है कि it is the arrangement of ligands in increasing order of their, sorry, it is the arrangement of electrons in orbitals in increasing order of their energy. Electronic configuration में क्या कह रहा है कि it is the arrangement of ligands in increasing in orbitals in increasing order of their energy. कि जो भी आपके ऑर्बिटल्स होते हैं उन ऑर्बिटल्स को हम कहाँ पे रखेंगे? Increasing order of their energy के अंदर, और फिर उनके अंदर क्या करते हैं? इलेक्ट्रॉन को फिल करते हैं। मतलब सबसे पहले इलेक्ट्रॉन उसमें जाएगा जिसकी एनर्जी सबसे कम है, उसके बाद उससे ज्यादा एनर्जी वाले ऑर्बिटल में जाएंगे, फिर उससे ज्यादा एनर्जी वाले ऑर्बिटल में, फिर उससे ज्यादा एनर्जी वाले ऑर्बिटल में, फिर उससे ज्यादा एनर्जी वाले। मतलब जो इलेक्ट्रॉन फिल किए जाते हैं ऑर्बिटल्स के अंदर वो हमेशा increasing order of their energy fill किए जाते हैं। मतलब जिस ऑर्बिटल की एनर्जी सबसे कम है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन सबसे पहले आएगा, और जिस ऑर्बिटल की एनर्जी सबसे ज्यादा है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन सबसे बाद में जाएगा। ठीक है, तो ये जो अरेंजमेंट होता है इसको बोला जाता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके हम क्या निकाल सकते हैं? वैलेंस शेल और वैलेंस इलेक्ट्रॉन को निकालेंगे। किसको निकालेंगे? वैलेंस शेल को और वैलेंस इलेक्ट्रॉन को। और वैलेंस इलेक्ट्रॉन को देख के हम बता सकते हैं कि कोई भी एलिमेंट है वो मेटल है या नॉन मेटल है। क्लियर है यहाँ तक सभी को? ठीक है, तो अब पढ़ते हैं हम कि जो मेटल होती है उनका आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, मतलब इलेक्ट्रॉन्स के थ्रू हम मेटल और नॉन मेटल के बारे में कैसे बता सकते हैं। हाँ तो बच्चों अब हम बात करते हैं एग्जाम्पल की कि मेटल को किस टाइप से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो मान लो हमने एग्जाम्पल ले लिया सोडियम का। ठीक है, अब सोडियम का जो एटॉमिक नंबर होता है वो कितना होता है? 11। यानी जो भी एटम है उसका जितना एटॉमिक नंबर होता है उस एटम के अंदर उतने ही इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। यानी किसी भी एटम के अंदर अगर आपको या किसी भी एलिमेंट के अंदर आपको इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स का पता लगाना है तो वो हम उसके एटॉमिक नंबर से लगा सकते हैं, क्योंकि जितना उसका एटॉमिक नंबर रहेगा उतने उसके अंदर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन प्रेजेंट रहेंगे, ठीक है ना। ये बात हो गई किसी भी न्यूट्रल एटम के लिए, समझ में आ गया, ठीक है। तो हम यहाँ पे लेके चल रहे हैं सोडियम को। अब सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 होता है, मतलब इसके अंदर 11 ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो जब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगा हमारे पास में, 1s2, 2s2, 2p6 और 3s1, ठीक है। मतलब जो सबसे कम एनर्जी वाला ऑर्बिटल था 1s, उसके अंदर हमने 2 इलेक्ट्रॉन फिल किए, फिर 2s के अंदर 2 इलेक्ट्रॉन आ गए, फिर 2p के अंदर 6 आ गए, क्योंकि p के अंदर 3 ऑर्बिटल होते हैं और एक ऑर्बिटल में 2 इलेक्ट्रॉन, तो 3 ऑर्बिटल में कितने आ जाएंगे, 6 इलेक्ट्रॉन। समझ में आ गया। तो यहाँ पे 2p6 हो गया। उसके बाद में स्टार्ट हो जाता है 3s। अब हमारे पास इलेक्ट्रॉन सिर्फ एक ही बचा, क्योंकि यहाँ तक आए तो 10 कंप्लीट हो गए, 10 के बाद में एक बचा जिसको 11, तो यहाँ पे हमने 3s के अंदर 1 फिल कर दिया। अदरवाइज इसके अंदर मैक्सिमम कितने आ सकते थे, 2 इलेक्ट्रॉन, लेकिन अभी हमारे पास सिर्फ 1 इलेक्ट्रॉन है तो हम यहाँ पे 1 ही फिल करेंगे। समझ में आ गया। अब हम देखते हैं इसके अंदर वैलेंस सेल को। तो यहाँ पे अगर आप वैलेंस सेल चेक करना चाहते हो तो वैलेंस सेल क्या आएगी हमारे पास में, देखो ये n is equal to 1 हो गया, ये n is equal to 2 हो गया, ये n is equal to 3 है। तो सबसे लास्ट वाले में क्या आएगा, 3 आएगा, क्योंकि देखो इसका अगर स्ट्रक्चर बनाए तो ये इसका न्यूक्लियस हो गया जिसके अंदर प्रोटॉन प्रेजेंट होता है। उसके बाद में ये n is equal to 1 cell आ गया, फिर आएगा आपके पास में n is equal to 2 cell, और फिर आएगा आपके पास में n is equal to 3 cell, ठीक है ना। मतलब लास्ट इलेक्ट्रॉन हमारा कहाँ जा रहा है, n is equal to 3 के अंदर। भाई n is equal to 1 के अंदर हमारे कितने आए, 2 इलेक्ट्रॉन आए। N is equal to 2 में 6 + 2 8 आए, तो उसमें 1 2 3 4 5 6 7 और 8। और n is equal to 1 के अंदर कितने थे, 1 and 1 2। n is equal to 1 में 2 इलेक्ट्रॉन्स थे, n is equal to 2 के अंदर 6 + 2 8, और 3s के अंदर हमारे पास में कितना है, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है। तो अब इस एटम के अंदर देखो तो सबसे लास्ट वाली सेल कौन सी आ रही है, n is equal to 3। तो ये जो n is equal to 3 है ना, यही हमारी क्या रहेगी, वैलेंस सेल रहेगी। क्या रहेगी, वैलेंस सेल। और इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, इस वैलेंस सेल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स है उनको हम क्या बोलेंगे, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। और यहाँ पे कितना इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है 3s के अंदर, ओनली 1 इलेक्ट्रॉन है, तो इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। कितना आएगा, 1। तो इसकी वैलेंस सेल में कितना इलेक्ट्रॉन आ रहा है, 1। इसका मतलब जो सोडियम है वो क्या है, एक एटम है, सोडियम एटम है वो क्या है, एक मेटल है। समझ में आ गया, ठीक है ना। ऐसे ही अगर हमने ले लिया मान लो लिथियम। लिथियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 3। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करो, 1s2 और 2s1। भाई 1s2 complete हो गया, उसके बाद में 2s आएगा, लेकिन हमारे पास टोटल 3 इलेक्ट्रॉन है, तो 2s के अंदर हम कितना फिल कर देंगे? 1। तो इसकी जो वैलेंस सेल है वो कितनी आई हमारे पास में? Valence shell is equal to 2, और वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने आ गए इधर? तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन हमारे पास में कितना आ गया? 1 आ गया। तो इसकी भी सेल में क्या आ रहा है? एक ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन आ रहा है, hence it is also a metal. समझ में आया सभी को? क्लियर है? ठीक है। ऐसे ही मान लो हमें निकालना हो आयरन के लिए, आयरन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 26। कितना आएगा? 26। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। यहाँ पे दो तरीके से मैंने आप लोगों को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बता दिया। अगर आपको सिंपल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना है तो आप क्या करेंगे, 2 8 8 वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, 2 8 8 18 18 और 32। तो ये वाला अगर फॉर्मूला यहाँ पे लगाते हैं तो 2 इलेक्ट्रॉन, फिर 8 आएंगे, फिर 8 आएंगे। देखो 8 एंड 2 10, 10 एंड 8 18। उसके बाद में कितने आएंगे हमारे पास में? 2 8 8 हो गया। अब 18 तो नहीं आ सकते, तो कितने बच गए यहाँ पे देखो 18, 18 के बाद में हमारे पास टोटल है 16, तो इसमें कितने आ जाएंगे 8 और 1, क्योंकि टोटल हमारे पास कितने बच गए 18, 90, 20 और 6 वो हो गए, यानी 6 एंड 2 8। तो लास्ट वाले में हमारे पास में 8 इलेक्ट्रॉन आ गए, ठीक है ना। तो 2 8 8 और 8, तो वैलेंस सेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं? 8 इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है ना। अब देखो इसके अकॉर्डिंग क्या आएगा, 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6, उसके बाद में क्या आएगा हमारे पास में 4s2 और फिर आएगा 3d6। देखो 2 and 2 4, 4 and 6 10, 10 और 2 12, 2 14, 14 एंड 6 20, 20 यहाँ तक हो गया, और फिर जो 6 बचे वो अगले में आ गए, तो कितने हो गए 26। अब इसकी जो वैलेंस सेल है वो कितनी आई हमारे पास, n is equal to 4। कितनी आई है? N is equal to 4। अगर आपका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है तो आपके लिए सही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये देगा, ठीक है, क्योंकि अगर आप वो वाला मेथड यूज करते हो तो इसके अंदर आपको एग्जैक्ट वैल्यू नहीं आएगी। समझ में आ गया? तो अगर आपका एटॉमिक नंबर कम है तो उसके लिए आप ये यूज कर सकते हो, और ज़्यादा एटॉमिक नंबर के लिए आपको ये यूज करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारे पास वैलेंस सेल जो आई वो कितनी आई, valence shell is equal to 4। और वैलेंस इलेक्ट्रॉन की अगर हम बात करें तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने आ गए उसके अंदर, 2। भाई इसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, 2 इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं। समझ में आ गया। तो ये हमारा क्या रहेगा, मेटल रहेगी। क्या रहेगी, मेटल। क्यों? क्योंकि इसकी वैलेंस सेल में 2 इलेक्ट्रॉन है। तो ऐसा कोई भी एलिमेंट जिसकी वैलेंस सेल में 1, 2 और 3 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, उस एलिमेंट को हम क्या बोलते हैं, मेटल बोलेंगे। क्या बोलेंगे, मेटल। समझ में आ गया। या फिर हम बोल सकते हैं कि वो एलिमेंट जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करे या शाइनिंग सरफेस हो या फिर लाइट को रिफ्लेक्ट करे, वो क्या कहलाती है, Metals कहलाती है। तो बच्चों अब बात करते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ Metals की, कि जो मेटल होती है उनकी कौन कौन सी फिजिकल प्रॉपर्टी होती है। तो सबसे पहले हमारे पास में आता है लस्चर। क्या आएगा, लस्चर। लस्चर का मतलब क्या होता है कि Metals have shining surface, कि जो भी आपकी मेटल होती है उनका सरफेस कैसा होता है, शाइनिंग सरफेस होता है। लस्चरस, लस्चरस का मतलब जिसके अंदर क्या हो, शाइनिंग हो, चमक हो, ठीक है। लस्चर का मतलब क्या होता है, चमक होती है। तो जितने भी Metals रहेंगे उनका सरफेस क्या रहेगा, शाइनिंग सरफेस रहेगा, ठीक है। सेकंड जो हमारे पास में आएगा वो आएगा मेलेबिलिटी। मेलेबिलिटी, मेलेबिलिटी का मतलब क्या है कि metals can be hammered into thin sheets, ठीक है ना। क्या कह रहा है कि metals can be hammered into thin sheet, कि कोई भी मेटल है उसको आप हैमर करके थिन सीट के अंदर, मतलब पतली से पतली सीट के अंदर, पतली से पतली चादर के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो। इस प्रॉपर्टी को बोला जाता है मेलेबिलिटी। क्या बोला जाता है, मेलेबिलिटी। और जो Metals होती है वो क्या होती है, metals are malleable. Metals क्या होती है, मेलेबल होती है। जैसे आपने देखा होगा कि जो सिल्वर वर्क आता है, सिल्वर रोल जो आता है, ठीक है, जिसको स्वीट्स के ऊपर डेकोरेट करने के लिए यूज किया जाता है, गोल्डन और सिल्वर दोनों, इनको क्या किया जाता है, हैमर करके ही चेंज किया जाता है थिन शीट के अंदर, ठीक है ना। तो वो क्या है, मेलेबिलिटी है। वो प्रॉपर्टी क्या कहलाएगी, मेलेबिलिटी। तो जितने भी Metals होती है वो सारी क्या होती है, मेलेबल होती है, मतलब इन Metals को हम हैमर करके थिन शीट के अंदर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगला जो हमारे पास में आता है वो आती है डक्टिलिटी। डक्टिलिटी, डक्टिलिटी का मतलब क्या होता है कि metals can be drawn into wires, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है कि Metals को आप स्ट्रेच करके पतली से पतली वायर के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। उस प्रॉपर्टी को बोला जाता है डक्टिलिटी। और Metals क्या होती है, डक्टाइल होती है, ठीक है ना। Metals are ductile, यानी कि जो आपकी मेटल है उनको हम स्ट्रेच करके बारीक से बारीक, पतले से पतले वायर की फॉर्मेशन कर सकते हैं, ठीक है ना। इसी प्रॉपर्टी की वजह से जो आपका सिल्वर होता है और जो गोल्ड होता है इनका यूज किया जाता है ज्वेलरी बनाने के लिए, ठीक है, क्योंकि इनको इजीली हैमर भी कर लिया जाता है और इनको मतलब स्ट्रेच भी कर लिया जाता है, वायर के अंदर भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। और जो आपकी मोस्ट डक्टाइल मेटल है, मोस्ट डक्टाइल मेटल, सबसे ज्यादा जो डक्टाइल मेटल होती है वो हमारे पास में है is gold. Gold जो होता है वो सबसे ज्यादा डक्टाइल होता है। जो गोल्ड है उससे आप पतली से पतली वायर बना सकते हो, समझ में आ गया। इसीलिए सबसे ज्यादा डक्टाइल मेटल क्या है, गोल्ड है। इसके बाद में फोर्थ जो हमारे पास में आती है वो आती है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के अंदर क्या कहता है कि metals are good conductor of heat and electricity, कि जो आपकी Metals होती हैं वो हीट और इलेक्ट्रिसिटी की क्या होती है, गुड कंडक्टर होती है। मतलब वो अपने आप अंदर से हीट भी पास करती हैं और इलेक्ट्रिसिटी को भी पास करती है, ठीक है ना। अगला जो हमारे पास में आता है वो आता है स्टेट। स्टेट के अंदर क्या कहता है कि Metals एग्जिस्ट एज सॉलिड, कि जितनी भी Metals है वो कैसे एग्जिस्ट करती है, सॉलिड की तरह। एक्सेप्ट, इसके अंदर एक एक्सेप्शन है mercury, except mercury which is liquid. सिर्फ एक मेटल को छोड़ के जो लिक्विड होती है वो होती है मरकरी। इस मेटल को छोड़ के जितनी भी Metals होती हैं वो सारी क्या होती है, सॉलिड स्टेट के अंदर प्रेजेंट। समझ में आ गया। अगला जो हमारे पास में आता है वो आता है आपके पास में हार्डनेस। हार्डनेस के अंदर क्या कहता है कि metals are generally very hard. Metals क्या होती हैं, हार्ड होती है, ठीक है ना, यानी कठोर होती है, except sodium, lithium and potassium which are generally soft. ये Metals क्या होती हैं, जनरली सॉफ्ट होती हैं, and can be cut from knife, और ये रंग को हम क्या कर सकते हैं, नाइफ से कट कर सकते हैं। समझ में आ गया। इसीलिए कहता है कि जितने भी आपके Metals होते हैं सारी की सारी हार्ड होती हैं, किनको छोड़ के, सोडियम, लिथियम और पोटासियम को। ये क्या होती है, सॉफ्ट होती हैं। इतनी सॉफ्ट है कि आप इनको नाइफ से कट कर सकते हो, ठीक है ना। और बाकी इनको छोड़ के जितनी भी मेटल आएंगी सारी क्या आएंगी, हार्ड आएंगी, ठीक है। उसके बाद में अगला जो हमारे पास में आता है वो आता है सोनोरस। सोनोरस के अंदर क्या कहता है कि it is the property of metals that is they create ringing sound when hit through an object, ठीक है ना। क्या कहता है कि सोनोरस क्या होती है, मेटल की वो प्रॉपर्टी होती है जिसके अंदर जब इन Metals को किसी भी ऑब्जेक्ट से हिट किया जाता है, किसी भी चीज से हम हिट करते हैं तो इनके अंदर एक रिंगिंग साउंड निकलता है। कैसा साउंड निकलता है, रिंगिंग साउंड क्रिएट करती है, ठीक है। इसीलिए जो Metals होती है उनको सोनोरस बोला जाता है। और इसी प्रॉपर्टी की वजह से Metals का यूज किया जाता है स्कूल बैग, स्कूल बेल या डोर बेल बनाने के लिए, ठीक है ना। जो भी आपकी डोर बेल होती है, जो स्कूल बेल होती है, इसका इनको बनाने के लिए हमेशा मेटल का यूज किया जाता है। क्यों? क्योंकि जब भी इनको किसी ऑब्जेक्ट से हिट करते हैं ना तो वहां से एक रिंगिंग साउंड क्रिएट होता है। समझ में आ गया। और इसी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं हम, सोनोरस बोलते हैं। अगला जो हमारे पास में आता है वो आता है मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट। इसके अंदर क्या आता है कि Metals are hard, metals जो होती हैं वो क्या होती हैं, hard, so they have high melting point and boiling point. क्या कह रहा है कि जो आपकी Metals होती है वो हार्ड होती है, इसी वजह से उनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होता है, ज़्यादा होता है। समझ में आ गया सभी को, ठीक है। तो ये थी हमारी कुछ physical properties of metals. Clear है सभी को यहाँ तक। अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल की। जो आपकी Metals होती है उनकी क्या क्या केमिकल प्रॉपर्टी होती है। तो सबसे पहले जो हमारी केमिकल प्रॉपर्टी आती है वो आती है reaction of metals with air.
एयर यानी ऑक्सीजन, ठीक है ना, कि जो मेटल है वो एयर के साथ में यानी ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट करके किसकी फॉर्मेशन करती है। तो इसमें कहता है reaction of metal with air, कि यानी जो मेटल है वो एयर यानी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके किसकी फॉर्मेशन करती है। तो इसमें कहता है कि metal react with oxygen to form metal oxide. किसकी फॉर्मेशन कर लेती है? मेटल ऑक्साइड की फॉर्मेशन कर लेती है। मतलब अगर हम किसी भी रिएक्टिव मेटल को रिएक्ट करवाते हैं ऑक्सीजन के साथ में तो किसकी फॉर्मेशन कर लेंगे? मेटल ऑक्साइड की फॉर्मेशन। जैसे मान लो हमने ले लिया कॉपर, कॉपर को जब हमने O2 के साथ में रिएक्ट करवाया तो यहाँ से हमारे पास बन जाएगा कॉपर ऑक्साइड। क्या बनेगा? Copper oxide. अगर इसको बैलेंस करेंगे तो यहाँ पे ऑक्सीजन 2 है, इधर 1 है, तो इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दो। अब इधर कॉपर कितना हो गया? 2, तो इस कॉपर को भी हम क्या कर देंगे? 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमने क्या किया है कि कॉपर मेटल लिया, इस कॉपर मेटल को हमने ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट करवाया। तो जब हमने कॉपर को ऑक्सीजन से रिएक्ट करवाया तो यहाँ से बन गया आपका कॉपर ऑक्साइड। क्या बन गया? कॉपर ऑक्साइड, ठीक है ना। तो ये क्या कह रहा है कि कोई भी मेटल जब ऑक्सीजन से रिएक्ट करती है तो किसमें चेंज हो जाती है? उसके ऑक्साइड के अंदर, यानी मेटल ऑक्साइड की फॉर्मेशन कर लेती है, ठीक है ना। दूसरा मान लो हमने एग्जाम्पल ले लिया कि हमने लिया Al, aluminium, इसको जब हम O2 के साथ में रिएक्ट करवाते हैं यानी ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट करवाते हैं तो ये बना लेता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड यानी Al2O3। समझ में आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको 4 एल्यूमिनियम लेना पड़ेगा, 3 O2 लेना पड़ेगा, तो ये आपका 2Al2O3 की फॉर्मेशन हो जाएगी। इसको बैलेंस कर सकते हो क्योंकि लास्ट वीडियो के अंदर आपको बताया था कि किसी भी केमिकल रिएक्शन को बैलेंस कैसे किया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ से हमने क्या लिया? एल्यूमिनियम लिया, एल्यूमिनियम को हमने रिएक्ट करवाया ऑक्सीजन के साथ में, तो यहाँ से हमारे पास में क्या बन गया? Aluminium oxide. समझ में आ गया। इसमें क्या कहता है कि जो भी आपके मेटल ऑक्साइड बनते हैं, किसी भी मेटल का जो ऑक्साइड बनता है यानी जो मेटल ऑक्साइड होते हैं वो नेचर के अंदर हमारे पास में क्या आएंगे? बेसिक आएंगे। क्या आएंगे? Basic in nature. यानी जितने भी आपके मेटल ऑक्साइड होते हैं वो सारे के सारे बेसिक होते हैं नेचर के अंदर। समझ में आ गया सभी को, क्लियर है। और जो नॉन मेटल ऑक्साइड होते हैं वो एसिडिक होते हैं नेचर के अंदर। समझ में आया, ठीक है ना। सेकंड जो हमारी रिएक्शन आती है वो आती है रिएक्शन विद वाटर। तो रिएक्शन विद वाटर के अंदर क्या कहता है कि जब किसी भी मेटल को वाटर के साथ में रिएक्ट करवाया जाता है तो मेटल जब वाटर के साथ रिएक्ट करती है तो ये चेंज हो जाती है मेटल ऑक्साइड यानी यहाँ से एक तो आपका मेटल ऑक्साइड बन जाएगा प्लस हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाएगी। समझ में आ गया? यानी यहाँ से मेटल ऑक्साइड के साथ में H2 gas evolve हो जाती है। तो इसमें एग्जाम्पल अगर हम लेके चले, मान लो हमने ले लिया मैग्नीशियम, मैग्नीशियम को हमने रिएक्ट करवा दिया H2O के साथ में, ठीक है ना। तो यहाँ से हमारी जो फॉर्मेशन होगी वो होगी आपकी MgO plus में H2, MgO plus में H2, यानी जो हमारा मैग्नीशियम था, मैग्नीशियम जो मेटल थी उसने वाटर के साथ में रिएक्शन किया और क्या बना लिया, मैग्नीशियम ऑक्साइड। मैग्नीशियम ऑक्साइड के साथ में हमारे पास में क्या बन गई, हाइड्रोजन गैस की फॉर्मेशन हो गई। तो इसमें कहता है कि अगर कोई भी मेटल वाटर से रिएक्ट करती है तो क्या बना लेती है, मेटल ऑक्साइड की फॉर्मेशन कर लेती है। समझ में आया सभी को, क्लियर है? ठीक है। इसके अंदर एक चीज और आती है कि अगर आपकी मेटल, मतलब आप ज़्यादा रिएक्टिव मेटल से लेते हैं तो अगर आप उसको एयर के अंदर या ऑक्सीजन के अंदर भी रिएक्ट करवाते हैं तो वहाँ पे विग्रस रिएक्शन करती है। जैसे हमारा सोडियम और पोटासियम, सोडियम और पोटासियम एक ऐसी मेटल होती है दोनों जो एयर के साथ बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है, यानी रिएक्टिविटी सीरीज के अंदर इनको सबसे ऊपर रखा जाता है। ये दोनों क्या है, बहुत ज़्यादा रिएक्टिव Metals होती है, ठीक है ना। ये इतनी ज़्यादा रिएक्टिव है कि अगर ये एयर के कॉन्टेक्ट में आती है तो फायर को कैच कर लेती है, इसीलिए इनको हमेशा केरोसिन ऑयल के अंदर रखा जाता है। समझ में आ गया क्लियरली? जो हमारी रिएक्शन आती है वो आती है reaction of metal with acid, reaction of metal with acid. Reaction of metal with acid के अंदर क्या कहता है कि किसी भी मेटल को जब डाइल्यूट एसिड के साथ में रिएक्ट करवाया जाता है तो ये साल्ट की फॉर्मेशन करते हैं। किसकी फॉर्मेशन करेंगे? Salt plus hydrogen gas. समझ में आया? ठीक है ना। मतलब हमारी जो मेटल है वो डाइल्यूट एसिड से रिएक्ट करेंगे तो वहां से साल्ट बनेगा और हाइड्रोजन गैस बनेगी, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हमने ले लिया मैग्नीशियम मेटल को, इसको हमने H2SO4 के साथ में रिएक्ट करवा दिया। तो जब हम मैग्नीशियम को डाइल्यूट H2SO4 के साथ में रिएक्ट करवाएंगे, यानी सल्फ्यूरिक एसिड के साथ में रिएक्ट करवाएंगे, तो यहाँ से हमारे पास फॉर्मेशन किसकी होगी, मैग्नीशियम सल्फेट की। किसकी फॉर्मेशन हो जाएगी? Magnesium sulphate. Normally यहाँ पे एक डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रही है कि जो आपका मैग्नीशियम है वो हाइड्रोजन को बाहर निकाल रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ से मैग्नीशियम सल्फेट बन गया प्लस आपका हाइड्रोजन गैस इवोल्व हो जाएगा। समझ में आ गया सभी को? तो यहाँ से हमारे पास साल्ट क्या बन गया, मैग्नीशियम सल्फेट, और ये जो मैग्नीशियम सल्फेट है ये साल्ट बनेगा प्लस में यहाँ से आपका H2S बाहर निकल जाएगा। लेकिन इसमें कहता है कि जो आपके पास में कॉपर, सिल्वर, गोल्ड and gold, mercury and platinum, ये जो आपकी मेटल होती हैं ये डाइल्यूट एसिड से रिएक्ट नहीं करती, do not react with dilute acid. समझ में आ गया? ठीक है, क्या कह रहा है कि जो आपकी कॉपर है, सिल्वर है, गोल्ड है, मरकरी और प्लेटिनम, ये Metals डाइल्यूट एसिड के साथ में रिएक्ट नहीं करती। क्यों नहीं करती? Because these are less reactive than hydrogen. ये Metals हाइड्रोजन से भी कम रिएक्टिव होती है, यानी लेस रिएक्टिव होती है, ठीक है ना। इन रिएक्टिविटी सीरीज जब आप देखते हो तो रिएक्टिविटी सीरीज के अंदर ये जो Metals होती हैं ये हाइड्रोजन के बाद में आती है, इसीलिए हाइड्रोजन से लेस रिएक्टिव है और इसी की वजह से ये डाइल्यूट एसिड से रिएक्ट नहीं कर सकती, क्योंकि इसके अंदर अगर ये रिएक्ट कर रही है तो हाइड्रोजन को बाहर निकलना पड़ता है, और हाइड्रोजन बाहर कब जाएगा? जब हाइड्रोजन को उससे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल क्या करेगी, डिस्प्लेस करेगी। समझ में आ गया? तो यही रीजन है कि जो हाइड्रोजन के रिएक्टिविटी सीरीज के अंदर जो भी मेटल हाइड्रोजन के बाद में आती है वो मेटल हाइड्रोजन यानी डाइल्यूट एसिड के साथ में रिएक्ट नहीं करती है। क्लियर है सभी को यहाँ पे? ठीक है, अगला जो हमारा रिएक्शन आता है वो आता है reaction of metal with salt solution of another metal. मतलब कि हम किसी भी मेटल को रिएक्ट करवाएं किसी भी दूसरे साल्ट के साथ में, किसी भी मेटल के दूसरे साल्ट के साथ में, ठीक है ना। यानी मान लो हमने ले लिया मेटल ए, जब रिएक्ट करेगी salt solution of metal B, किसी भी बी मेटल के साल्ट के साथ में रिएक्ट करती है, तो यहाँ से फॉर्मेशन हो जाएगा salt solution of A plus में बी मेटल आपकी बाहर निकल जाएगी। ये भी किसको करती है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन से होगा। कौन सी रिएक्शन आएगी, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है ना। कैसे आएगी वो देखो, मान लो हमने ले लिया जिंक, इसको हमने रिएक्ट करवाया कॉपर सल्फेट के साथ में, तो ये हमारा कॉपर मेटल का साल्ट सॉल्यूशन हो गया, इसको हमने जिंक मेटल के साथ में रिएक्ट करवा दिया, तो यहाँ से ये बन जाएगा जिंक सल्फेट प्लस में कॉपर। और ये रिएक्शन मैंने लास्ट वीडियो के अंदर भी समझाई थी कि ये रिएक्शन कैसे होती है, ठीक है। कि इसमें जो आपका जिंक होता है वो जिंक क्या बनाएगा, जिंक से जिंक 2+ बनाएगा और 2 इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देगा। फिर जो आपका कॉपर सल्फेट में कॉपर 2+ है वो 2 इलेक्ट्रॉन को गेन करके क्या बना लेगा, कॉपर। और जो आपका जिंक 2+ है ये सल्फेट 2- के साथ में, क्योंकि जो कॉपर सल्फेट होता है ना, कॉपर सल्फेट में हमें क्या मिलता है, कॉपर 2+ और सल्फेट 2-, ये घूमते रहते हैं। अब जैसे ही जिंक 2+ बन के सॉल्यूशन में जाएगा तो जिंक जो है वो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, तो कॉपर को तो बाहर भगा देगा और इसके साथ में खुद आके क्या किसकी फॉर्मेशन कर लेगा, ZnSO4 की। और जो आपका कॉपर 2+ है वो 2 इलेक्ट्रॉन लेके क्या बना लेगा, कॉपर की फॉर्मेशन कर लेगा। समझ में आ गया। तो इस तरीके से कहता है कि यहाँ पे जब भी हम किसी भी मेटल को रिएक्ट करवाते हैं salt solution of other metal के साथ में, तो वहां पे कहता है कि more reactive metal will displace less reactive metal. तो इसमें क्या कहता है कि जो less reactive metal will displace from its salt, ठीक है। क्या कह रहा है कि जो आपकी मोर रिएक्टिव मेटल है वो क्या करेगी, लेस रिएक्टिव मेटल को उसके साल्ट से डिस्प्लेस कर देगी, ठीक है। तो ये रिएक्शन कब होगी, जब हम किसी भी मेटल को किसी दूसरी मेटल के साल्ट से रिएक्ट करवाते हैं। समझ में आ गया, क्लियर है सभी को। तो बच्चों अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है एम्फोटेरिक ऑक्साइड की। एम्फोटेरिक ऑक्साइड क्या होते हैं, ठीक है। इसमें कहता है कि these are the metal oxide which react in both या फिर with both acid और base are called amphoteric oxide, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है कि वो मेटल ऑक्साइड जो एसिड और बेस दोनों के साथ में रिएक्ट करते हैं, यानी जो एसिडिक प्रॉपर्टी भी शो करे और बेसिक प्रॉपर्टी भी शो करे, उन मेटल ऑक्साइड को हम क्या बोलते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड बोलते हैं। एग्जाम्पल की अगर बात करें तो यहाँ पे इसका एग्जाम्पल आपके पास में आते हैं Al2O3 यानी एल्यूमिनियम ऑक्साइड, और एक आपके पास में आता है ZnO zinc oxide. ये दोनों क्या होते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड होते हैं। ये एज ए एसिडिक बिहेवियर भी शो करते हैं और बेसिक बिहेवियर भी शो करते हैं, मतलब ये एसिड के साथ में भी रिएक्ट कर सकते हैं और बेस के साथ में भी रिएक्ट कर सकते हैं। तो ऐसे जो भी हमारे पास में मेटल ऑक्साइड है उनको हम क्या बोलेंगे, एम्फोटेरिक ऑक्साइड। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बोर्ड के अंदर पूछा जाता है, ठीक है ना। What are amphoteric oxide and their examples, ठीक है। अब हम बात करें, जैसे हमने ले लिया Al2O3, जब हम इसको एसिड के साथ में रिएक्ट करवाएंगे तो यहाँ से हमें कितना लेना पड़ेगा, 6 molecules of HCl से रिएक्ट करवाएंगे तो यहाँ पे हमारे पास बन जाएगा 2AlCl3, ठीक है। और उसके साथ में प्लस यहाँ से बन गया, प्लस में आपका बनेगा वाटर की फॉर्मेशन हो जाएगी, तो वाटर हमारे पास बनेगा 3 मॉलिक्यूल्स ऑफ H2O, ठीक है। तो ऐसा कोई भी मेटल ऑक्साइड जो एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट प्लस वाटर की फॉर्मेशन करता है उसको हम क्या बोलते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है। अगला हम लेके चले, मान लो Al2O3 लिया हमने, इसको जब हम रिएक्ट करवाएंगे बेस के साथ में तो यहाँ से ये फॉर्मेशन कर लेता है आपके पास में Al2NaAl2O plus H2O, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारे पास में साल्ट प्लस वाटर की फॉर्मेशन हो जाएगी। तो ये जो हमारे पास में ऑक्साइड आते हैं ये क्या आते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड आएंगे। क्लियर है यहाँ पे सभी को। बच्चों अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है रिएक्टिविटी सीरीज की। रिएक्टिविटी सीरीज क्या होता है, ठीक है। इसके अंदर क्या कहता है कि it is the arrangement of metals in increasing order of, sorry, in decreasing order of their reactivity is called reactivity series। यानी रिएक्टिविटी सीरीज क्या है, रिएक्टिविटी सीरीज अरेंजमेंट है Metals का। रिएक्टिविटी सीरीज के अंदर Metals को अरेंज किया गया है according to their decreasing order of reactivity, यानी जो मेटल सबसे ज्यादा रिएक्टिव है उसको सीरीज के अंदर सबसे ऊपर रखा गया है और जो मेटल सबसे कम रिएक्टिव है उसको सीरीज के अंदर सबसे नीचे रखा गया है, ठीक है ना। इसी रिएक्टिविटी सीरीज के अकॉर्डिंग हम बताते हैं कि कौन सी मेटल सबसे ज्यादा रिएक्टिव है और कौन सी मेटल सबसे कम रिएक्टिव है। समझ में आ गया। ये जो सीरीज है इस सीरीज को बोला जाता है रिएक्टिविटी सीरीज। तो अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है Non Metals की। Non Metals क्या होती है, ठीक है। इसके अंदर क्या कहता है कि those elements which do not reflect light and are poor conductor of heat and electricity are called non metals. इसके अंदर क्या कहता है कि वो एलिमेंट जो लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करते हैं और हीट और इलेक्ट्रिसिटी के क्या होते हैं, पुअर कंडक्टर होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, Non Metals बोलते हैं। ठीक है, दूसरी अगर डेफिनेशन की बात करें तो इसमें क्या कहता है कि those elements which have 4, 5, 6 और 7 electrons in their valence shell are called non metals. इसमें क्या कह रहा है कि वो एलिमेंट जिनकी वैलेंस सेल के अंदर 4, 5, 6 और 7 इलेक्ट्रॉन, यानी 4 से 7 इलेक्ट्रॉन अगर किसी की वैलेंस सेल में है तो वो क्या कहलाएंगे, Non Metals कहलाएंगे। ठीक है, जैसे हमने मेटल के बारे में पढ़ा था कि अगर 1 से 3, 1 to 3 electrons present है वैलेंस सेल में तो उसको हम क्या बोलते हैं, मेटल बोलते हैं। ऐसे ही अगर 4 to 7 electrons present होते हैं तो उनको बोला जाता है नॉन मेटल। क्या बोला जाता है, नॉन मेटल। और मेनली अगर हम बात करें 4 इलेक्ट्रॉन वाले की तो वो हमारे पास में क्या आएंगे, मेटेलॉइड्स आएंगे, जिनको हम नॉन मेटल के साथ में स्टडी करते हैं। ठीक है ना, यानी मेटलॉइड्स कौन से होते हैं, जिनकी वैलेंस सेल के अंदर 4 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो, उन्हीं को मेटेलॉइड बोला जाता है। ठीक है, मेटेलॉइड क्या होते हैं, जो मेटल और नॉन मेटल की प्रॉपर्टी शो करते हैं, यानी मेटल की प्रॉपर्टी भी शो करते हैं और नॉन मेटल की प्रॉपर्टी भी शो करते हैं, उन एलिमेंट्स को हम मेटेलॉइड बोलते हैं। और उनका आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे, उनकी वैलेंस सेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स आएंगे और जनरली इनको नॉन मेटल के साथ में ही पढ़ा जाता है। समझ में आ गया, क्लियर है सभी को? ठीक है ना। एग्जाम्पल लेते हैं, तो एग्जाम्पल के अंदर क्या कह रहा है कि हमने मान लो ले लिया नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 7, तो इसके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी कितने आएंगे, 7। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे 1s2 2s2 and 2p3। ठीक है, 1s2 2s2 and 2p3। अब यहाँ पे देखेंगे वैलेंस सेल जो इसकी कौन सी है, n is equal to 2। देखो लास्ट में 2 आ रहा है तो n is equal to 2, तो क्या हो गया इसका वैलेंस सेल, और इसके अंदर वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या आ गए, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो अगर आप वैलेंस इलेक्ट्रॉन की बात करें तो इसके अंदर कितने हैं, 2 + 3, 2 + 3 is equal to 5। तो इनकी वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, 5। और जिसकी वैलेंस सेल में 5 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो वो क्या होती है, Non Metals होती है। Hence nitrogen is a non metal. ठीक है, ऐसा ही मान लो अगर हमने बात किया ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 8, 8 है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगा, 1s2 2s2 and 2p4, 1s2, 2s2 and 2p4, ठीक है ना। तो यहाँ से अगर आप देखते हो वैलेंस सेल, तो वही हमारे पास n is equal to 2 आएगा। और इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन की अगर हम बात करें तो 4 + 2, देखो 4 इलेक्ट्रॉन इसमें है सब सेल के अंदर और 2 इलेक्ट्रॉन एस सब सेल के अंदर है, तो टोटल कितने हो गए 6 इलेक्ट्रॉन। और जिसकी वैलेंस सेल में 6 इलेक्ट्रॉन हो वो क्या कहलाती है, Non Metals कहलाती है। समझ में आ गया सभी को। तो Non Metals को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि वो एलिमेंट जिनकी वैलेंस सेल के अंदर 4, 5, 6, 7 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं उन सभी को हम क्या बोलेंगे, Non Metals बोलेंगे। क्लियर है सभी को। यहाँ अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है physical properties of non metal की। नॉन मेटल की कौन कौन सी फिजिकल प्रॉपर्टी होती है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसमें कहते हैं कि non metals are not lustrous, कि जो नॉन मेटल होती है ना वो लस्चरस नहीं होती, मतलब नॉन मेटल का सरफेस जो होता है वो शाइनिंग सरफेस नहीं होता है, एक को छोड़ के, यानी एक्सेप्ट आयोडीन। आयोडीन एक ऐसी नॉन मेटल है जो शाइनिंग होती है, इस आयोडीन को छोड़ के बाकी जितने भी आपकी Non Metals होती हैं वो लस्चरस नहीं होती है, ठीक है ना। सेकंड आता है non metals are neither malleable nor ductile, they are brittle. इसका मतलब क्या है कि जो आपकी Non Metals होती हैं वो ना तो मेलेबल होती है, मतलब ना तो हम उनको हैमर करके सीट के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं और ना ही किसी भी नॉन मेटल को स्ट्रेच करके वायर के अंदर कन्वर्ट किया जा सकता है, ठीक है ना। तो ना तो वो मेलेबल होती है ना ही नॉन मेटल डक्टाइल होती है, वो क्या होती है, ब्रिटल होती है। ब्रिटल का मतलब वो है कि अगर आप उनको हैमर करोगे तो वो ब्रेक हो जाएंगी, टूट जाएंगी, उस प्रॉपर्टी को बोलते हैं ब्रिटल। तो जो Non Metals होती है वो क्या होती है, ब्रिटल होती है, ना ही मेलेबल होती है और ना ही डक्टाइल होती है, ठीक है। थर्ड जो हमारे पास में आता है वो आता है कि non metals are exist as solid और गैस एक्सेप्ट ब्रोमीन।
which is liquid. इसमें क्या कहता है कि जो आपकी नॉन Metals होती हैं वो एज ए सॉलिड भी एग्जिस्ट करती हैं और एज ए गैस भी। एक नॉन मेटल ऐसी है जो एज ए लिक्विड एग्जिस्ट करती है और वो होता है आपका ब्रोमीन। ब्रोमीन जो नॉन मेटल होती है वो लिक्विड फॉर्म में होती है, ब्रोमीन वाटर बोलते हैं जिसको, ठीक है। इसके अलावा जितनी भी नॉन मेटल है या तो आपको सॉलिड मिलेंगी या फिर आपको गैसियस फॉर्म के अंदर मिलेंगी। क्लियर है सभी को। इसके बाद में फोर्थ जो पॉइंट आता है वो आता है non metals are generally soft except diamond which is hardest substance on earth crust। ठीक है, इसमें क्या कह रहा है कि जो नॉन Metals होती है वो जनरली सॉफ्ट होती है, ठीक है ना। As compare to metals non metal क्या होती है, सॉफ्ट होती है, लेकिन एक को छोड़ के वो क्या हमारे पास में डायमंड। डायमंड कार्बन का एक एलोट्रोपिक फॉर्म है, कार्बन की एक एलोट्रोपिक फॉर्म है डायमंड, जो क्या होता है अर्थ क्रस्ट के ऊपर सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस माना जाता है। Diamond is the hardest substance on earth crust, ठीक है। इसको छोड़ के जितने भी आपकी नॉन Metals होती हैं वो क्या होती हैं, सॉफ्ट होती है as compare to metals. Fifth जो हमारे पास में आता है वो आता है non metals are poor conductor of heat and electricity except graphite. ठीक है, इसमें क्या कह रहा है कि जितनी भी आपकी नॉन मेटल होती है वो अपने अंदर से ना तो हीट को पास करती है और ना ही इलेक्ट्रिसिटी को पास करती है, इसलिए वो हीट और इलेक्ट्रिसिटी की क्या होती है, पुअर कंडक्टर होती है। एक को छोड़ के वो है आपका graphite. Graphite is the allotropic form of carbon. Graphite भी क्या होता है, कार्बन की एक एलोट्रोपिक फॉर्म है जो हीट का क्या होता है, बेस्ट कंडक्टर होता है, ठीक है। इसको छोड़ के जितनी भी आपकी नॉन Metals आएंगी वो सारी की सारी क्या होती है, इंसुलेटर बोल सकते हैं या फिर poor conductor of heat and electricity, ठीक है। अगला जो हमारे पास में आता है कि non metals have low melting point.
except diamond. Diamond जो होती है, डायमंड नॉन मेटल क्या है, हार्डेस्ट सब्सटेंस माना जाता है। इसको छोड़ के जितने भी आपके Non Metals हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट मेटल के कंपैरिजन में क्या होता है, लो होता है, कम होता है, क्योंकि बाकी जो Metals होती हैं वो मेटल के कंपैरिजन में सॉफ्ट होती है, इसीलिए उनका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो भी क्या आएगा, लो मेल्टिंग पॉइंट आएगा, ठीक है ना। अगला जो हमारे पास में आता है वो कहता है कि non metals oxides are basic in nature, sorry acidic in nature, कि जो भी आपके नॉन मेटल ऑक्साइड होते हैं वो नेचर के अंदर एसिडिक होते हैं। जैसे हमने पढ़ा था कि जो आपके मेटल ऑक्साइड होते हैं वो नेचर के अंदर बेसिक होते हैं, वैसे ही जो नॉन मेटल का जो ऑक्साइड आएगा वो नेचर के अंदर क्या रहेगा, एसिडिक रहेगा, ठीक है। लेकिन ऐसा कोई भी ऑक्साइड जो एसिडिक और बेसिक दोनों प्रॉपर्टी शो करता है उसको हम एम्फोटेरिक ऑक्साइड बोलते हैं। क्या, कौन सा ऑक्साइड बोलेंगे, एम्फोटेरिक ऑक्साइड। समझ में आ गया सभी को? तो ये थी हमारे पास में physical properties of non metals. हाँ तो बच्चों अगली जो हमारी टॉपिक आता है वो आता है chemical properties of non metal की नॉन मेटल की कौन कौन सी केमिकल प्रॉपर्टीज होती है। तो इसमें सबसे पहला जो आपका आता है वो आता है reaction with oxygen. Reaction with oxygen. तो इसके अंदर क्या कहता है कि जो भी आपका Non Metals होती है, Non Metals जो हैं रिएक्ट करती हैं, react with oxygen to form acidic oxide. क्या बनाने के लिए रिएक्ट करेंगी, एसिडिक ऑक्साइड बनाने के लिए रिएक्ट करती है। जैसे मान लो हमने ले लिया कोई भी नॉन मेटल लिया, इस नॉन मेटल को जब आप रिएक्ट करवाओगे ऑक्सीजन के साथ में तो यहाँ से आपके पास फॉर्मेशन हो जाएगी एसिडिक ऑक्साइड की, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं कि हमने नॉन मेटल लिया कार्बन, इस कार्बन को हमने रिएक्ट करवाया O2 के साथ में, ऑक्सीजन के साथ में, तो यहाँ से बनेगा आपके पास में कार्बन डाइऑक्साइड गैस। यहाँ पे आपका कार्बन सॉलिड रहेगा, ऑक्सीजन गैसियस फॉर्म में रहेगा और ये भी क्या बनेगी, गैस बनेगी। तो ये कार्बन के क्या बन गया, ऑक्साइड बन गया, कार्बन डाइऑक्साइड, जो क्या रहेगा, एसिडिक रहेगा नेचर के अंदर, क्या रहेगा, एसिडिक। ये आपका क्या हो गया, कार्बन हो गया, नॉन मेटल हो गई, ठीक है। जब ये ऑक्सीजन मेटल के ऑक्सीजन के साथ में, ऑक्सीजन गैस के साथ में रिएक्ट करेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्मेशन कर लेगा, जो कि नेचर के अंदर क्या होती है, एसिडिक होती है। तो जितने भी आपके ऑक्साइड से बनते हैं नॉन मेटल के, वो सारे के सारे नॉन मेटल ऑक्साइड एसिडिक होते हैं नेचर के अंदर। समझ में आया, ठीक है। सेकंड जो रिएक्शन आती है वो आती है reaction with water.
Reaction with water. तो इसके अंदर कहता है कि अगर कोई भी नॉन मेटल वाटर से रिएक्ट करती है तो वहां पे कोई भी रिएक्शन नहीं होती है। क्या आएगी? नो रिएक्शन, मतलब कि जो नॉन Metals हैं वो वाटर के साथ में रिएक्ट नहीं करती। समझ में आ गया। अगली जो आपकी आएगी वो आएगी रिएक्शन विद डाइल्यूट एसिड। इसके अंदर कहता है कि जो आपकी Non Metals होती हैं वो डाइल्यूट एसिड के साथ में भी रिएक्ट नहीं करती। Non metals plus dilute acid और इधर से क्या आएगी? No reaction. इसके अंदर भी कोई रिएक्शन नहीं होती। Hence non metals do not react with dilute acid. Fourth जो हमारे आता है वो आता है reaction with chlorine. Reaction with chlorine के अंदर कहता है कि non metal react with chlorine to form respective chloride. ठीक है, कि कोई भी नॉन मेटल है वो जब क्लोरीन से रिएक्ट करती है तो वो अपने क्लोराइड की फॉर्मेशन कर लेते हैं। क्लोराइड का मतलब मान लो हमने ले लिया H2, इसको जब हमने Cl2 chlorine के साथ रिएक्ट करवाया तो यहाँ से आपकी फॉर्मेशन हो जाएगी 2HCl की, यानी हाइड्रोजन क्लोराइड की फॉर्मेशन हो जाएगी। ठीक है, तो कोई भी नॉन मेटल क्लोरीन से रिएक्ट करके क्या बना लेती है? क्लोराइड की फॉर्मेशन कर लेती है। अगला जो हमारे पास में आता है वो फिफ्थ आती है reaction with hydrogen. Reaction with hydrogen के अंदर क्या कहता है कि non metals react with hydrogen to form respective hydride. कि नॉन मेटल जो है वो हाइड्रोजन के साथ में रिएक्ट करके अपने हाइड्राइड की फॉर्मेशन करती है। जैसे मान लो हमने H2 को रिएक्ट करवा दिया सल्फर के साथ में, सल्फर नॉन मेटल किससे रिएक्ट कर रही है? हाइड्रोजन से, तो यहाँ से फॉर्मेशन हो जाएगी H2S की। समझ में आ गया। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि कोई भी नॉन मेटल है वो अगर हाइड्रोजन से रिएक्ट करेगी तो क्या बना लेगी? हाइड्राइड की फॉर्मेशन कर लेगी। क्लियर है सभी को? ये थी हमारी केमिकल रिएक्शन ऑफ या chemical properties of non metals.
मतलब बच्चों अगला जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है वो आता है एक्वारेजिया कि एक्वारेजिया क्या होता है। तो इसमें क्या कहता है कि it is the mixture of two acid that is HCl and HNO3 in the ratio of 3:1, ठीक है ना। मतलब जब HCl और HNO3 को 3:1 के अंदर ऐड किया जाता है, ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास में जिस मिक्सचर की फॉर्मेशन होती है उस मिक्सचर को क्या बोला जाता है, एक्वारेजिया बोला जाता है। क्या बोला जाता है, एक्वारेजिया। इसमें कहता है कि aqua regia dissolve gold and platinum metals, कि जो भी आपका एक्वारेजिया जो होता है, ठीक है, ये गोल्ड और प्लेटिनम मेटल को डिजोल्व कर सकता है इजीली, इतना पावरफुल होता है, ठीक है। इसीलिए इसका यूज किया जाता है जो ज्वेलरी मेकर्स होते हैं उनके द्वारा, ठीक है। तो उनको जब भी आपको जो ज्वेलरी होती है उसको क्लीन करना होता है, उसके ऊपर शाइनिंग लानी होती है, तो वो क्या करते हैं, उसको एक्वारेजिया के अंदर डालते हैं। तो उसमें क्या होता है कि जो गोल्ड की जो आपकी ऊपर की जो परत होती है वो परत डिजोल्व हो जाती है कंप्लीट एक्वारेजिया के अंदर, और नीचे से जो परत निकल के आएगी वो क्या होती है, शाइनिंग सरफेस निकल के आता है, ठीक है ना। इसीलिए कहता है कि जो एक्वारेजिया है वो गोल्ड और प्लेटिनम को क्या कर सकता है, डिजोल्व कर सकता है, ठीक है। अगला कहता है कि aqua regia is a strong oxidizing agent due to formation of NOCl यानी nitrosyl chloride and chlorine by the reaction of two acid। इसमें क्या कह रहा है कि जो आपका एक्वारेजिया होता है, जब भी एक्वारेजिया बनाया जाता है तो वहां पे हम दो एसिड को मिक्स करते हैं, तो इन दोनों के बीच में रिएक्शन होती है जहां से फॉर्मेशन होती है किसकी, NOCl की, यानी नाइट्रोसिल क्लोराइड की फॉर्मेशन होती है और क्लोरीन की फॉर्मेशन होती है। इन दोनों की फॉर्मेशन की वजह से ही जो आपका एक्वारेजिया होता है वो एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। क्लियर सभी को, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अक्सर 1 मार्क्स के अंदर पूछा जाता है कि what is aqua regia.
हाँ तो बच्चों, अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है आयोनिक कंपाउंड की। आयोनिक कंपाउंड क्या होते हैं, ठीक है। मेनली आयोनिक कंपाउंड के अंदर क्या आता है कि ऐसा कोई भी कंपाउंड जिसके अंदर आयंस प्रेजेंट होते हैं, मतलब जो भी कंपाउंड आयन से बनता है उस कंपाउंड को हम क्या बोलेंगे, आयोनिक कंपाउंड बोलेंगे, ठीक है। तो इसको डिफाइन कैसे कर सकते हैं कि these are the compounds formed by the transfer of electron from a metal atom to non-metal are called ionic compound। ठीक है, क्या कह रहा है कि जो आयोनिक कंपाउंड है वो कौन से कंपाउंड होते हैं, जब कोई भी मेटल से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है नॉन मेटल पे, ठीक है। कोई भी मेटल है वो अपना इलेक्ट्रॉन किसको देता है, नॉन मेटल को, तो वहां से आयंस की फॉर्मेशन होगी और उन आयंस से फिर आपका क्या बनेगा, आयोनिक कंपाउंड की फॉर्मेशन होगी। समझ में आ गया, ठीक है ना। तो इसमें हम कह सकते हैं कि जो आयोनिक कंपाउंड होते हैं, ionic compound contains ions, that is cation और एनायन, ठीक है। क्या कह रहा है कि जो आपके आयोनिक कंपाउंड होते हैं ना वो आयंस को कंटेन करते हैं। एक आप उसके आपको कैटायन मिलेगा तो दूसरा एनायन मिलेगा। तो बात करें कैटायन की कि what is cation, तो कैटायन के अंदर क्या कहता है कि those atoms which contains positive charge are called cations। यानी ऐसा कोई भी एटम जो क्या कंटेन करता है, पॉजिटिव चार्ज कंटेन करता है, उन एटम्स को हम क्या बोलेंगे, कैटायंस बोलेंगे, ठीक है। और एनायंस क्या होते हैं हमारे पास में, तो एनायंस के अंदर क्या कहता है कि those atoms which contains negative charge are called anions, ठीक है। जिस भी एटम के ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा वो हमारा क्या कहलाएगा, एनायन कहलाएगा, ठीक है। मेनली जो आपकी Metals होती है वो कैटायन की फॉर्मेशन करती है और जो Non Metals होती है वो एनायन की फॉर्मेशन करती है, क्योंकि मेटल अपना ऑक्टेट कंप्लीट करता है इलेक्ट्रॉन को लॉस करके। जैसा कि हमने पढ़ा था कि जो आपका मेटल होता है, मेटल की वैलेंस सेल में आपको 1, 2 और 3 इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, और जो आपकी नॉन मेटल होती है, नॉन मेटल की वैलेंस सेल के अंदर आपको 4, 5, 6 और 7 इलेक्ट्रॉन मिलेगा, ठीक है। तो इसके अंदर क्या कहता है कि मेटल का अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, यानी वैलेंस सेल में 8 इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करने के लिए क्या करना होगा, अगर मान लो उसकी वैलेंस सेल में 1 इलेक्ट्रॉन है तो उसको 8 इलेक्ट्रॉन करने के लिए 7 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने पड़ेंगे या फिर 1 इलेक्ट्रॉन को लॉस करना पड़ेगा। तो इसी के लिए जो Metals होती हैं वो अपने इलेक्ट्रॉन्स को लॉस करती हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स को गेन करने के लिए ज़्यादा एनर्जी चाहिए, लॉस करने के लिए कम। इसीलिए ये इजीली क्या कर देती है, 1, 2 और 3 इलेक्ट्रॉन्स को लॉस कर देती है और अपने ऊपर पॉजिटिव चार्ज अटेन कर लेती है, जिसकी वजह से कैटायन की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। तो जो Metals होती हैं वो हमेशा किसकी फॉर्मेशन करेंगी, कैटायन की। किसकी फॉर्मेशन करेंगी, कैटायंस की फॉर्मेशन करेंगी, ठीक है। दूसरा कहता है नॉन मेटल की जो वैलेंस सेल होती है इनके अंदर 4, 5, 6 और 7 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इनको ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए 4, 3, 2 और 1 इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो इनके लिए इलेक्ट्रॉन को लॉस करने से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को गेन करना इजी होता है, ठीक है। इसीलिए Non Metals इलेक्ट्रॉन को गेन करती है, जिसकी वजह से उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है। समझ में आ गया कि Non Metals अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए इलेक्ट्रॉन्स को गेन करेगा, जिसकी वजह से उनके ऊपर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, और वो किसकी फॉर्मेशन कर लेंगी, एनायंस की। तो यहाँ पे जो आपकी Non Metals होती हैं वो किसकी फॉर्मेशन करती है, एनायंस की फॉर्मेशन करती है, ठीक है ना। और इन दोनों के अंदर जब पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के बीच में अट्रैक्शन होता है, जिसको बोला जाता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है ना। उसी की वजह से यहाँ पे कंपाउंड की फॉर्मेशन होती है, जिसको हम बोलते हैं आयोनिक कंपाउंड। क्या बोलेंगे, आयोनिक कंपाउंड। चलो देखते हैं, एक एग्जांपल से समझते हैं कि आयोनिक कंपाउंड कैसे बनते हैं। तो एग्जांपल लेके चलते हैं हम। हमने ले लिया फॉर्मेशन ऑफ NaCl। हमने करनी है सोडियम क्लोराइड की फॉर्मेशन। सोडियम क्लोराइड एक आयोनिक कंपाउंड होता है क्योंकि इसके अंदर कैटायन मेटल होता है और एनायन नॉन मेटल। देखो जो कोवलेंट कंपाउंड होते हैं वो मेनली Non Metals से बनते हैं, ठीक है, क्योंकि उनके अंदर म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होती है। दोनों एटम अपना एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं, दो से ज्यादा जितने भी एटम है सभी अपना इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं और फिर क्या बनते हैं, कोवलेंट बॉन्ड बनते हैं, जिनके थ्रू जो कंपाउंड बनेगा वो कोवलेंट कंपाउंड कहलाएगा, ठीक है। लेकिन आयोनिक कंपाउंड के अंदर क्या होता है कि सबसे पहले मेटल कैटायन बनेगा, नॉन मेटल एनायन बनेगा, फिर दोनों के बीच में अट्रैक्शन होगा और वहां से आपके आयोनिक कंपाउंड की फॉर्मेशन होगी। तो सबसे पहले हमने लेना है NaCl। NaCl के अंदर हमारी जो मेटल है वो क्या है, सोडियम है। सोडियम की वैलेंस सेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है। इसका जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन आएगा वो कितना आएगा हमारे पास में, वैलेंस इलेक्ट्रॉन is equal to 1। ला पीछे भी हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर चुके हैं, जिसके अंदर सोडियम का जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन आता है वो 1 आता है। तो सोडियम है हमारे पास में, ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देगा और क्या बना लेगा, Na plus। क्या बना लेगा, Na plus। यानी जो सोडियम था उसने एक इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया। चाहे तो आप इसको यहाँ पे दिखा सकते हो या फिर आपको इधर भी शो कर सकते हो कि सोडियम था, एक इलेक्ट्रॉन लॉस किया और क्या बना लिया उसने, Na plus बना लिया। दूसरा हमारे पास में क्या आता है, क्लोरीन आता है। क्लोरीन की जो वैलेंस सेल होती है, क्लोरीन की वैलेंस सेल के अंदर हमारे पास में 7 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। तो इसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए एक और इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो उसके लिए ये क्या करता है, जो क्लोरीन होता है, जो इलेक्ट्रॉन इसने लॉस किया था उस इलेक्ट्रॉन को क्लोरीन क्या कर लेगा, ऐड कर लेगा, और यहाँ से हमारे पास में फॉर्मेशन हो जाएगी Cl negative. किसकी फॉर्मेशन होगी, Cl negative. ठीक है, तो यहाँ से क्या कहता है कि जो आपका Na था वहां से क्या बन रहा है हमारे पास में Na positive plus 1 electron, इधर Cl था, ये 1 इलेक्ट्रॉन को गेन करके क्या बना रहा है, Cl negative. तो ओवरऑल रिएक्शन अगर हम देखें तो दोनों को ऐड कर देंगे ओवरऑल रिएक्शन निकालने के लिए। देखो 1 इलेक्ट्रॉन इक्वल के इस साइड में है, इसमें 1 इलेक्ट्रॉन इक्वल के उधर है, तो 1 इलेक्ट्रॉन से 1 इलेक्ट्रॉन कैंसिल। तो यहाँ से जब भी आपका Na plus Cl बनेगा तो यहाँ से क्या बन जाएगा, Na plus और Cl minus, और इन दोनों के बीच में फिर क्या होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा। यानी जो आपका Na plus है वो मिलेगा किसके साथ, Cl negative के साथ में। तो यहाँ पे हमारे पास में क्या आएगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। ये जो अट्रैक्शन होता है इसको बोला जाता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। ठीक है, जिसकी वजह से आपके पास में फॉर्मेशन हो जाएगी NaCl की। किसकी फॉर्मेशन हो जाएगी, NaCl की। तो जब भी कोई आयोनिक कंपाउंड बनता है तो उसके अंदर हमेशा कैटायन और एनायन प्रेजेंट होते हैं। मेटल जो रहेगी वो एज ए कैटायन रहेगी और non metal as a anion रहेगा। ठीक है, उन दोनों के मिलने से जो प्रोडक्ट बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे, आयोनिक कंपाउंड बोलेंगे। क्लियर है यहाँ तक सभी को? अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है properties of non metal, sorry ionic compound. तो प्रॉपर्टीज ऑफ आयोनिक कंपाउंड के अंदर देखो क्या कहता है, इसमें सबसे पहली जो प्रॉपर्टी आती है वो आती है physical state. Physical state के अंदर क्या कहता है कि आयोनिक कंपाउंड्स are solid. क्या होते हैं, solid, hard and generally brittle. ठीक है, इसमें क्या कह रहा है कि जो भी आपका आयोनिक कंपाउंड रहेगा वो जनरली क्या होते हैं, सॉलिड रहेंगे, हार्ड रहेंगे और ब्रिटल रहेंगे, मतलब ना तो मेलेबल रहेंगे और ना ही डक्टाइल रहेंगे। दूसरा जो इसके अंदर आता है वो आता है सोल्यूबिलिटी। सोल्यूबिलिटी के अंदर क्या कहता है कि ionic compounds are soluble in water and insoluble in non-polar solvent such as benzene, petrol etcetera। ठीक है, कि जो आपके आयोनिक कंपाउंड होते हैं वो पोलर सॉल्वेंट जैसे वाटर हो गया, वाटर के अंदर क्या रहेगा, सोल्यूबल रहेगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर भी डाइपोल प्रेजेंट होता है और पोलर सॉल्वेंट के अंदर भी डाइपोल यानी पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट होता है। तो इसी की वजह से जो आयोनिक कंपाउंड है वो वाटर के अंदर सोल्यूबल होते हैं, लेकिन जो आपके नॉन पोलर सॉल्वेंट होते हैं जैसे बेंजीन, पेट्रोल, ईथर, इनके अंदर आयोनिक कंपाउंड इनसॉल्यूबल होते हैं क्योंकि इनमें सेम चार्ज प्रेजेंट होता है। ठीक है ना, और आयोनिक कंपाउंड में अलग चार्ज मतलब डिफरेंट पोल्स प्रेजेंट होते हैं, डायपोल प्रेजेंट होता है। ठीक है ना, तो पोलर सॉल्वेंट के अंदर आयोनिक कंपाउंड सॉल्यूबल रहेंगे जैसे कि वाटर हो गया, और नॉन पोलर सॉल्वेंट जैसे बेंजीन और पेट्रोल हो गया, इनके अंदर आयोनिक कंपाउंड इनसॉल्यूबल होते हैं। ठीक है, थर्ड जो हमारे पास में आता है वो आता है melting and boiling point. Melting और बॉइलिंग पॉइंट के अंदर क्या कहता है कि ionic compounds have high melting point and boiling point, कि जो आपके आयोनिक कंपाउंड्स होते हैं उनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है, क्योंकि हमने पढ़ा था कि जो आयोनिक कंपाउंड होते हैं वो जनरली हार्ड होते हैं, सॉलिड होते हैं और क्या होते हैं, हार्ड होते हैं। हार्ड क्यों होते हैं? Because they have strong electrostatic force of attraction, क्योंकि इनके आयंस के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है जिसको बोला जाता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, जिसकी वजह से इनका ये जो कंपाउंड बनेंगे हमारे क्या बनेंगे, हार्ड बनेंगे। ठीक है, और हार्ड होने की वजह से इनका जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है वो भी हाई रहेगा। ठीक है, अगला जो हमारे पास में आता है वो आती है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, तो इसके अंदर कहता है ionic compound conduct electricity in both aqueous solution or in molten state, but they do not conduct electricity in solid state। ठीक है, क्या कह रहा है कि जो आपके आयनिक कंपाउंड होते हैं वो एक्वा सॉल्यूशन और मोल्टन स्टेट के अंदर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। एक्वा सॉल्यूशन का मतलब है कि जो भी आयनिक कंपाउंड है आप उसको वाटर के अंदर डिजोल्व करेंगे तो वो लिक्विड में चेंज हो जाएगा, उसके अंदर डिजोल्व होके, ठीक है, फिर वो क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा, अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास करेगा। ठीक है, दूसरा कहता है मोल्टन स्टेट। मोल्टन स्टेट का मतलब क्या होता है कि आपने आयनिक कंपाउंड लिया, उसको हाई टेम्परेचर पे आपने मेल्ट किया, जब हाई टेम्परेचर पे वो मेल्ट होगा तो लिक्विड के अंदर चेंज हो जाएगा और फिर वो लिक्विड जो है आयनिक